हाय गाइस, अगर आपको बजट है दस हजार रुपए से नीचे और ढूंढ रहे हो एक बढ़िया सा स्मार्टफोन, और अगर आपका बजट सात हजार रुपए के आसपास कहीं अटक जाता है तो ये वीडियो जरूर हो सकती है आपके लिए। ये है लावा का युवा टू। आज की बात करने वाले हैं सात हजार रुपए के अंदर ये फोन लॉन्च हुआ है और काफी कमाल के लुक्स और स्पेक्स आते हैं। जल्दी से क्विक वाली अनबॉक्सिंग करते हैं। तो भाई बॉक्स कुछ ऐसा देखने को मिलेगा युवा टू का। इसके बाद सबसे पहले यहाँ पर आपको एक केस देखने को मिलेगा जो कि ट्रांसपेरेंट है, उसकी क्वालिटी आपको डिसेंट सी मिल जाएगी। साथ में यहाँ पर आपको कुछ डॉक्यूमेंटेशन, एक अडेप्टर जो कि टेन what का है, बॉक्स के अंदर ही मिलता है, एंड एक चार्जिंग केबल जो कि भाई टाइप सी के साथ आती है। एंड फाइनली भाई आपका जो फोन है वो भी बॉक्स के अंदर कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। अब इसकी बात करते हैं गाइस, यहाँ पर अनबॉक्सिंग हमने डन कर दिया। अब इसकी बात करते हैं भाई फोन की जो लुक्स है ना, मतलब आप किसी को भी दिखाना और फोन के बारे में अगर आप पूछोगे ना तो कोई भी ये नहीं कहेगा कि सात हजार रुपए के अंदर आने वाला स्मार्टफोन है। और यहाँ पर जो लुक्स है काफी बढ़िया है, मतलब ग्लास का बैक है, कैमराज डिजाइन है। और अगर मैं ओवरव्यू की बात करूं तो ऊपर की तरफ यहाँ पर आपको माइक्रोफोन का स्लॉट है, साथ में अगर आप देखोगे तो लेफ्ट हैंड की तरफ यहाँ पर आपको सिम ट्रे, नीचे की तरफ आपको headphone jack, type C, speaker grills और दूसरी तरफ आपको वॉल्यूम रॉकर्स और यहाँ पर आपको फिंगरप्रिंट सेंसर भी इसके अंदर मिल जाता है और वो काफी अच्छी तरीके से काम भी कर रहा है। एंड गाइस जब डिस्प्ले की बात करते हैं ना भाई, सात हजार रुपए के अंदर काफी लोग मतलब निराश हो जाते हैं कि भाई डिस्प्ले आपको सेवन ट्वेंटी पी वाली मिल रही है या फिर नॉर्मल मिल रही है, लेकिन यहाँ पर आपको एच डी डिस्प्ले मिलती है, सिक्स पॉइंट फाइव इंच की डिस्प्ले, साथ में यहाँ पर आपको नाइनटी हर्ट्ज का जो रिफ्रेश रेट है ना वो भी मिल जाता है। और जिसकी वजह से आप यूट्यूब चला रहे हो या फिर स्क्रॉल कर रहे हो, इवन अपने इंस्टाग्राम या फिर आप गूगल पे सर्च कर रहे हो, तो भाई एकदम स्मूथ जो एक्सपीरियंस है ना वो यहाँ पर आपको फील होता है। और वहीं अगर आप मल्टीमीडिया के लिए यूज करो स्मार्टफोन को तो भाई यहाँ पर हमने यूट्यूब चला के देखा जहां पर बढ़िया क्वालिटी आती है, इवन जो कलर्स हैं वो काफी एक्यूरेट हैं। और यहीं पे ना मैंने इसके स्पीकर का भी टेस्ट कर लिया, भाई स्पीकर नीचे की तरफ आते हैं और काफी अच्छा और लाउड जो क्वालिटी है ना वो यहाँ पर मिल जाती है। अब मुझे एक्सपेक्टेशन नहीं थी कि भाई इतना अच्छा मिल जाएगा, लेकिन हाँ यहाँ पर आपको जो क्वालिटी है मल्टीमीडिया की तरफ से, मतलब विजुअल्स और यहाँ पर स्पीकर की क्वालिटी अच्छी है। गाइस कैमरास की बात करते हैं, पीछे की तरफ आपको दो सेटअप देखने को मिल जाएंगे कैमरास के, और ये एआई सेटअप है। यहाँ पर आपको 13 मेगापिक्सल का मेन सेंसर मिलता है, जबकि सामने की तरफ आपको 5 मेगापिक्सल की जो सेल्फी है वो आती है। अब यहाँ पर अगर मैं कैमरास की बात करूं, आउटपुट कुछ ऐसा आएगा। मैंने काफी सारी फोटोज क्लिक करी है इंडोर के अंदर, आउटडोर के अंदर, इवन मैक्रो फोटोज कुछ क्लिक करी है, तो यहाँ पर कुछ ऐसा आउटपुट रहता है फोटोज का। साथ में अगर वीडियोस की बात करते हो तो दोनों से, यानी कि फ्रंट और बैक से आप टेन एटी पी रिजोल्यूशन पर शूट कर सकते हो थर्टी एफ पी एस के साथ। और यहाँ पर मैं कुछ सैंपल डाल दे रहा हूँ वीडियोस के, ताकि आपको एक अंदाजा लग जाए आउटपुट कैसा आता है। एंड गाइस वीडियो क्वालिटी की बात करूं तो ये फ्रंट कैमरा से हम शूट कर रहे हैं, थर्टी एफ पी एस पे शूट हो रही है और टेन एटी पी रिजोल्यूशन है, और ऐसा कुछ आउटपुट होगा इंडोर कंडीशन के अंदर। माइक्रोफोन इसी फोन से मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ और ऐसा कुछ रहने वाला है। इसके बाद स्विच करता हूँ मैं रियर कैमरा पर, और जैसे कि मैंने बताया था कि रियर कैमरा पे भी आप थर्टी एफ पी एस का जो ऑप्शन है वो चूज कर सकते हो, इससे ऊपर ऑप्शन नहीं है यहाँ पर। और यहाँ पर भी माइक्रोफोन इसी फोन का है और साथ में वीडियो क्वालिटी कुछ ऐसी रहेगी इंडोर कंडीशंस के अंदर। एंड गाइज ये वाला जो फोन है एंड्रॉइड 12 ओएस के साथ सपोर्टेड है और यहाँ पर अगर आप ब्लोटवेयर देखोगे ना तो भाई ना के बराबर है। एक दो ऐप्स जरूर देखने को मिल जाएंगी, लावा ने प्री इंस्टॉल करके रखी है, जिसकी यहाँ पर आपको एक हंड्रेड परसेंट फ्री गेम्स या फिर टाइम्स ऑफ इंडिया या फिर एक दो छोटी मोटी गेम्स हैं जिनको आप अनइंस्टॉल कर सकते हो। लेकिन यहाँ पर जो एक्सपीरियंस है ना आपका वो बहुत अच्छा है, कोई रिकमेंडेशन नहीं है, कोई ऐप्स की मतलब यहाँ पर आपको एड नहीं आती, ये चीज अच्छी है। साथ में जब एंड्रॉइड ट्वेल्व आ रहा है और जो उसका यूआई है ना भाई, एक चीज बढ़िया मिल जाती है कि यहाँ पर आपको कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन दे रखा है, जिसकी वजह से ना मतलब आप जब कॉल रिकॉर्ड कर रहे हो ना किसी पर्सन की जब कॉल आ रही है तो भाई उसको नोटिफिकेशन नहीं जाती, या फिर वो जो कॉल पे पता लग जाता है ना दूसरे इंसान को, भाई वो चीज यहाँ पर नहीं होती और आप इजीली कॉल रिकॉर्ड कर सकते हो। एंड गाइस परफॉर्मेंस पे आते हैं। अब यहाँ पर जो प्रोसेसर है वो यूज कर रखा है टी सिक्स जीरो सिक्स यूनिसॉक का। अब यहाँ पर ना देखो ये बजट के अंदर आ रहा है और इस बजट के अंदर मैं कहूंगा काफी डिसेंट प्रोसेसर है। जहां पर इसका जो एंटूटू स्कोर है ना वो लगभग डेढ़ लाख के आसपास आता है और इस बजट के अंदर जो प्रोसेसर आते हैं ना भाई उसका जो एंटूटू स्कोर होता है ना वो थोड़ा कम ही रहता है, लेकिन यहाँ पर काफी डिसेंट मिल रहा है। इवन यहाँ पर आप स्क्रॉलिंग करते हो, समझ लो आप इंस्टाग्राम चला रहे हो, यूट्यूब चला रहे हो, या फिर हल्की फुल्की जो छोटी मोटी गेम्स होती हैं भाई वो प्ले कर रहे हो, बहुत स्मूथली आप प्ले कर सकते हो। हाँ, हाई एंड गेमिंग के लिए नहीं बना हुआ फोन, लेकिन नॉर्मल जो गेमिंग होती है वो काफी अच्छी तरीके से संभाल लेता है। साथ में यहाँ पर आपको थ्री जीबी रैम का ऑप्शन मिलता है और एक्सपेंडेबल भी हो जाती है तीन जीबी, तो मतलब छह जीबी का आउटपुट कुछ बन सकता है, वो अपने अकॉर्डिंग आप चेंज कर सकते हो। साथ में यहाँ पर आपको चौसठ जीबी रोम और यहाँ पर आपको सिम ट्रे के अंदर आपको एक्सपेंड करने का जो ऑप्शन है वो भी मिल जाता है, यानी कि दो सिम आप लगा सकते हो और एक मेमोरी कार्ड भी आप इसके अंदर इंस्टॉल कर सकते हो। बैटरी आउटपुट की बात कर लेते हैं, यहाँ पर आपको पांच हजार एमएच की बैटरी मिलती है और बॉक्स के अंदर आपको इसका अडेप्टर भी मिलता है दस वॉट का। अब यहाँ पर ना जब आप फुल चार्ज कर लेते हो, स्लो चार्ज होता है ऑब्वियसली बात है, लेकिन जो बैटरी आउटपुट है ना वो आपको पूरे दिन के लिए रहेगा। अगर आप यूट्यूब देख रहे हो, गेम्स खेल रहे हो, मल्टीमीडिया टेस्ट कर रहे हो उसका, और भी सारी चीजें जैसे कैमरा टेस्ट कर रहे हो, तो भाई आपका जो बैटरी है एक दिन तक लास्ट रह जाएगी। और चार्जिंग के लिए लगभग दो घंटे के आसपास या फिर ढाई घंटे के आसपास लगते हैं डेफिनेटली, लेकिन उसका एक फायदा यह भी है कि लॉन्ग लास्टिंग रहती है आपकी बैटरी। एंड गाइस जब मैंने इस फोन को देखा ना, मतलब इसकी जो लुक्स है, इवन जो इसका हैंड फील है ना, मतलब आपको काफी अट्रैक्टिव सा और बढ़िया सा लगेगा। मतलब आपके हाथों में एक तो ग्रिप बढ़िया बन रही है इसकी, इवन जो उसका वेट है ना वो 200 203 ग्राम के आसपास है, तो आपको ज्यादा भारी नहीं लगता, लाइट वेट लगता है। एक चीज जेन्युइन बताऊं यहाँ पर, मतलब इसका जो ग्लास बैक है ना और जो प्रीमियम लुक है ना वो अट्रैक्ट करती है, मतलब इस प्राइस ब्रैकेट के अंदर आपको ये चीजें नहीं मिलेंगी डेफिनेटली, मतलब एक स्टैंड आउट करती है। यहाँ पर आपको प्रीमियम सी लुक आपको देखने को मिल जाती है। एंड गाइस इतने सारे मैंने फीचर बताए, ऐसी लुक्स बताई, मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहूंगा कि आपके पास कोई फोन है जो इस बजट के आसपास है तो वो कौन सा आप यूज करते हो, और क्या कोई दस हजार रुपए के अंदर कोई बढ़िया फोन है जो ऐसी लुक्स के साथ आता है? कमेंट बॉक्स में जरूर लिख सकते हो। एंड गाइस प्राइसिंग मैंने वैसे बताई दी है, रिवील कर दी है। इसकी जो प्राइसिंग है वो सिक्स ट्रिपल नाइन है और यहाँ पर आपको मतलब एक बैलेंस फोन मिल रहा है इस हिसाब से, मतलब मैं बैलेंस से भी ज्यादा ही ऊपर बोलूंगा क्योंकि डिजाइन सबसे ज्यादा अमेजिंग पार्ट लगा मुझे। इवन यहाँ पर जो स्पेक्स दे रखे हैं वो आपको एक I think दस हजार रुपए के फोन के आसपास के जो स्पेक्स है ना वो इसके अंदर मिल जाते हैं। साथ में एक चीज और मैं यहाँ पर ऐड करना चाहूंगा, आ, काफी फोन्स या फिर ब्रांड्स के अंदर भाई आपको वारंटी मिल जाती है, लेकिन आपको स्टोर पे जाना पड़ता है वारंटी लेने के लिए। लेकिन यहाँ पर आपको फ्री होम सर्विस का जो ऑप्शन मिलता है। ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर आपको जो फोन है वो मतलब सर्विस के लिए रेडी हो जाता है या फिर आपको डिलीवर हो जाता है अगर आपको फोन में कोई प्रॉब्लम आती है तो। तो ये चीज मतलब काफी अमेजिंग है और ये चेरी ऑन केक वाली जो बात हो जाती है ना वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। बाकी अगर आपको फोन वगैरह अच्छा लगा तो हाँ बाय कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन वगैरह में लिंक मिल जाएगा, वहां से जाके बाय कर सकते हो। और आपकी क्या राय है इस फोन के ऊपर वो भी आप कॉमेंट बॉक्स में लिख सकते हो।